नमस्कार दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि अभाज्य संख्याएं कैसे ज्ञात कर सकते हैं। सर्वप्रथम हम छः के टेबल को लिख लेंगे और उससे एक अंक पीछे और एक अंक आगे, जैसे छः से एक अंक कम करेंगे पाँच, एक बढ़ाएंगे सात, बारह से एक ग्यारह, तेरह, फिर यहाँ सत्रह, उन्नीस, इस प्रकार यहाँ तक लिख लेंगे। और उसके बाद में हम जो पाँच से और सात से यहाँ इससे नीचे जो भी अंक कटेगा उसको हम काट देंगे। पाँच से पच्चीस और पचपन कट गया, पैंतीस कट गया और सात से उनतालीस कट गया और कोई भी अंक नहीं कट रहा है। तो अब ये बीच का जो अंक है छः का जो हमने टेबल लिखा है, ये तो पूरा का पूरा ही एक भाज्य संख्या है, तो इससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन अब जैसे क्वेश्चन आता है बीस और पचास के मध्य में अभाज्य संख्या ज्ञात करो, तो बीस यहाँ उन्नीस है, उन्नीस से आगे बीस है, तो मतलब यहाँ से अभाज्य संख्या स्टार्ट हो जाएगी। तो पचास, तो ये तिरपन, ये उनचास, तो यहाँ से पीछे पीछे की संख्या, तो ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, पचास और बीस के बीच में सात अभाज्य संख्या है। और कौन कौन सी है वो भी हम ऐसे बता सकते हैं कि कौन कौन सी अभाज्य संख्या है। इससे आसान और ट्रिक कोई भी नहीं है। इसके अलावा जो हमें ऐसे ऑप्शन दिए हुए होते हैं कि इसमें से अभाज्य संख्या ज्ञात करो कि कौन कौन सी अभाज्य संख्या है, तो इसका पता लगाना बहुत कठिन होता है। तो इसलिए हम जैसे ये चार चार हमको ऑप्शन दिए हुए होते हैं, इसमें सबसे बड़ी संख्या देखकर उससे उसके बरोबर या उससे अधिक वाला जो अभाज्य संख्या है, जो स्क्वायर वर्ग है उसका, उसको हम लिख लेंगे। जैसे सबसे बड़ी संख्या है, स्क्वायर लिखेंगे उसका, ये सबसे बड़ी संख्या दो सौ तिहत्तर है, तो दो सौ तिहत्तर अब गुण सत्रह का स्क्वायर कितना होता है, सत्रह का स्क्वायर होता है दो सौ निवासी, और फिर सोलह का स्क्वायर तो दो सौ तिहत्तर से कम होता है, तो सत्रह का स्क्वायर दो सौ निवासी होता है। तो हम सत्रह से नीचे जो भी अभाज्य संख्या है उसमें से इन सभी संख्याओं का उसमें भाग देकर देखेंगे। तो सत्रह से नीचे जो अभाज्य संख्या है उसको मैं यहाँ लिख के बता रहा हूँ, तीन पाँच सात ग्यारह तेरह और फिर सत्रह। अब जो भी अंक तीन से कट रहा है तो वो एक अभाज्य संख्या नहीं हो सकती। जैसे तीन से ये कट रहा है तो ये एक अभाज्य संख्या नहीं है, ये भी तीन से कट रहा है, ये भी एक अभाज्य संख्या नहीं है। फिर दो भी एक अभाज्य संख्या है, तो दो से तो कोई भी नहीं कट रहा है। अब तीन से ये नहीं कट रहा है, फिर पाँच से नहीं कट रहा है, फिर सात से ये नहीं कट रहा है। जैसे ये कटेगा फिर ग्यारह से, तो ग्यारह से ये भी कट गया, तो ये भी एक अभाज्य संख्या नहीं है। फिर ये है, ये एक अभाज्य संख्या है। तो इस प्रकार हम बड़ी संख्याओं का अभाज्य संख्या ज्ञात इस प्रकार कर सकते हैं। इससे आसान ट्रिक कोई भी नहीं है। Thank you. Like और कमेंट ज़रूर करें।